तो डंडा मारकर सबको सुधार देंगे गुपाल मंडल एक बार फिर बिगडे जेडियू विधायक गुपाल मंडल के बोल जेडियों के बड़ बोले विधाया गुपाल मंडल अपने विवादत कारणामों और बयानों के वज़ा से सुर्ख्यों में रहते हैं और अब फिर गुपाल मंडल ने ऐसा बयान दे दिया जो सीयम नितीश के लिए टेंशन बन सकता है जेडियो के बड़ बोले विधाया गुपाल मंडल ने थाना प्रभारी सीयो को रंडा मारने की बात कर डाली है दरसल नवगच्या में एक विवाभवन में आयोजित जेडियो की कारेकार्णी बैठक बुलाई गई थी मन से गुपाल मंडल ने कारेकरताओं को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि हमारे लोग कहते हैं कि जमीन का मोटेशन नहीं होता कोई काम नहीं होता वेवस्ता लचर है लेकिन हमको चुनकर भेजे हैं ना उपर सब कुछ होगा हमारी सरकार मजबूत है हर काम करने के लिए तयार है लेकिन पूरे बिहार के थाना प्रभारी और सीओ बिगड़ चुके हैं लेकिन सुधारेगा कौन हमारे जैसा गुपाल मंडल इन सब को सुधारेगा काम नहीं होगा तो हम गाड़ी में डंडा रखते हैं एक ही बात क्याते हैं काम करोगे यहां माए शुधारेगा कौन हमारे शागोपाल मंडल मुख्या भूर दिते हैं यह काम हमारा नहीं हो रहा है और मन को निरागे रखते हैं और यह जो कहते हैं तो अब सवाल है क्या बिहार में विधायक के डंडों से सीओ और थाना प्रभारी काम करेंगे काम बिलापर्वाही बरतने वाले अधिकारियों के लिए विवाग है उनके सचीव है वरिय अधिकारी है जो विवागे स्तर से कारवाई करेंगे लेकिन गुपाल मंडल के बयान से तो साफ जाहिर हो रहा है कि काम सिला परवाही बरतने वाले सीओ को थाना प्रभारियों को वो डंडा से पीटेंगे आपको याद दिला दे किसके पहले बढ़ बोले गुपाल मंडल ने बीज़पी को लेकर विवादित बयान दिया था गला तक कटने की बात कैदी थी बाद में विवाद बढ़ा विधायक की फजीहत हुई तो अपने बयानों से पल्टी मारते दिखे गुपाल मंडल के बारे में बताते चले कि ये कोई पहला मौकर नहीं है जब उन्होंने इस तरह का बयान दिया इसके पहले भी कुपाल मंडल कई विवादित बयान दे चुके हैं सर विवादित बयान ही नहीं कई विवादित काम भी कर चुके हैं लेकिन विधायक्जी पर कोई ठोस कारवाई नहीं हुई जिसके कारण इनका जवान दिन पर दिन बे लगाम होता जा रहा है नवगच्या से सुजीत कुमार की रेपोर्ट बिहार तक